Savitri Gayatri मंत्र के स्य अक्षर का प्रतिनिधित्व करती हैं। इनके देवता सविता माने जाते हैं। बीज मंत्र ज्ञम है और इनके ऋषि पुलस्त्य हैं। आइए अब इनके स्वरूप का अवलोकन करते हैं। इनके पांच मुख हैं जो पंचकोश, पंचतत्व तथा पंच प्राणों के प्रतीक हैं। इनके दस हाथ दस दिशाओं का बोध कराते हैं। साथ ही ये दस इंद्रिय शक्तियों के भी प्रतीक हैं। इनके आयुधों में शंख जागरूकता का प्रतीक है, अंकुश आत्मानुशासन का, चाबुक निरालस्यता का, चक्र प्रगतिशीलता का, गदा शक्ति का, पात्र धारण करने की क्षमता का तथा कमल सुसंस्कारिता का प्रतीक है। इनके हाथों की दान मुद्रा देवत्व और आशीर्वाद मुद्रा सद्भाव तथा कमल आसन प्रफुल्लित मनोभूमि का बोध कराती हैं। इनके यंत्र को Savitri यंत्र कहा जाता है। यंत्र में बीजाक्षर को घेरे दो त्रिभुज त्रिगुणात्मक और त्रिआयामी सृष्टि का प्रतीक हैं। अष्टदल आठ सिद्धियों का, द्वादश दल सिद्धिदाता द्वादश विनायकों का और सोलह दल षोडश मातृकाओं के बोधक हैं। Savitri की साधना से साधकों को कल्याणी एवं इष्टा नामक विभूतियां प्राप्त होती हैं, जिनसे उनमें तन्मयता और कार्यकुशलता जैसे सद्गुणों का विकास होता है।